IRS अधिकारी राहुल नवीन को ED का डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। तो बड़ी खबर और बड़ी अपडेट इस वक्त की ED से जुड़ी हुई आ रही है। ED को राहुल नवीन के तौर पर नया डायरेक्टर मिला है। ED जो जांच एजेंसी है और इस वक्त देश में सबसे ज्यादा चर्चा जिस एजेंसी की हो रही है वो ED है, Enforcement Directorate. और ED को अब नया डायरेक्टर मिला है राहुल नवीन के तौर पर। तो IRS अधिकारी हैं राहुल नवीन, जिन्हें ED की नई जिम्मेदारी दी गई है, ED के नए डायरेक्टर होंगे। तो राहुल नवीन और इनके बारे में जो जानकारी है, ये इंडियन रेवेन्यू सर्विस के ऑफिसर हैं, 1993 बैच के। प्रमोद शर्मा इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। प्रमोद, क्या कुछ इंफॉर्मेशन राहुल नवीन को लेकर आपके पास है और ED जैसी संस्था का उनको डायरेक्टर बनाया गया है, तो एक बड़ी चुनौती उनके सामने है, क्योंकि ED एक ऐसी एजेंसी है जिस वक्त देश के तमाम विपक्षी दलों के निशाने पर है। प्रमोद, आपको मेरी आवाज आ रही है?
जी बिल्कुल, देखिए काफी लंबे वक्त के बाद ED को अपना जो है डायरेक्टर के तौर पर नियुक्ति राहुल नवीन की तौर पे मिली है। राहुल नवीन इससे पहले डायरेक्टर का ही चार्ज देख रहे थे, लेकिन ऑफिशियली वो डायरेक्टर नियुक्त नहीं किए गए थे और स्पेशल डायरेक्टर के तौर पे वो डायरेक्टर का चार्ज देख रहे थे। इससे पहले जो 1984 बैच के जो IRS अधिकारी थे संजय मिश्रा, उनके रिटायरमेंट के बाद से कोई फुल टाइम जो है डायरेक्टर नहीं था और अब राहुल नवीन को जो है वो कैबिनेट कमेटी ने जो है अप्रूवल दिया है और अगले 2 साल तक अब राहुल नवीन ED डायरेक्टर के तौर पर कामकाज करेंगे। और एक तरीके से जो Prevention of Money Laundering Act को लेकर जो सबसे ज्यादा केसेस करती है, जिसमें विपक्ष या फिर जो बड़े बड़े जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको लेकर जो हाई प्रोफाइल केसेस होते हैं उनको उसकी जांच करने वाली ED को अब एक फुल टाइम डायरेक्टर मिल गया है राहुल नवीन। और पिछले काफी वक्त से ये आशंका जताई जा रही थी कि यार डायरेक्टर के तौर पे क्या राहुल नवीन को ही जो है वो ये पद दिया जाएगा, जिम्मेदारी दी जाएगी या फिर किसी और अधिकारी को, सीनियर ऑफिसर को जो है ED डायरेक्टर के तौर पे लाएगा। उन सब अटकलों पर विराम लगाते हुए जो एक ऑर्डर आया है उससे साफ हो गया है कि अब अगले 2 साल तक राहुल नवीन ईडी डायरेक्टर के तौर पर कामकाज देखेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रमोद आपका। तो एक्टिंग डायरेक्टर हुआ करते थे, लेकिन अब वो ऑफिशियली डायरेक्टर हो गए हैं और 2 साल तक उनका कार्यकाल होगा। बहुत बहुत शुक्रिया प्रमोद आपका जानकारी के लिए।